नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Khabar HP और आइए वक्त हो गया हिमाचल प्रदेश के ताजा और बड़ी खबरों को जानने का। बताएंगे सभी खबरें एक एक करके एवं विस्तार से। उससे पहले आप हिमाचल प्रदेश के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। साथ ही सभी खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की पहली बड़ी खबरें।
सरकारी स्कूलों में नौवीं से बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों की इस संवाद एप्लीकेशन पर दर्ज होगी हाजिरी। जी हिमाचल प्रदेश के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले नौवीं से बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों की अब इस संवाद एप्लीकेशन पर हाजिरी दर्ज होगी। वहीं विद्यार्थी के अनुपस्थित रहने पर अभिभावकों को इसका मैसेज भेजा जाएगा। इस संवाद ऐप के माध्यम से शिमला से अफसर भी हर स्कूल की मॉनिटरिंग कर सकेंगे। उच्च शिक्षा निदेशालय ने सभी जिला उपनिदेशकों को नई व्यवस्था लागू करने के लिए सोमवार को निर्देश जारी किए। बीते वर्ष प्रदेश में इस संवाद ऐप की स्कूलों में शुरुआत की गई थी। इस ऐप के तहत अभिभावक नियमित रूप से अपने बच्चों के प्रदर्शन, छुट्टियां, परीक्षा और एसएमसी बैठक की तारीख के बारे में जान सकते हैं। वाटर शेड के जेई को हाईकोर्ट ने दिए नियमित करने के आदेश। जी हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट ने वाटर शेड में कार्यरत जेई की सेवाओं को नियमित करने के आदेश दिए हैं। न्यायाधीश संदीप शर्मा ने अपने आदेशों में स्पष्ट किया है कि याचिकाकर्ता को आठ वर्ष का कार्यकाल पूरा करने की तिथि से नियमित किया जाए। अदालत ने याचिकाकर्ता को सभी सेवा लाभ का हकदार ठहराया है। वहीं आपको बता दें कि याचिकाकर्ता को 8 मार्च 2001 को जिला ग्रामीण विकास अभिकरण ने जेई के पद पर बतौर दैनिक वेतन भोगी नियुक्त किया था। शुरू में याचिकाकर्ता को एक वर्ष के अनुबंध आधार पर रखा गया था और बाद में अनुबंध का वर्ष दर वर्ष नवीनीकरण किया गया। नौसेना में भर्ती होने का सुनहरा अवसर, भर जाएंगे चौदह सौ पद, यहाँ जाने पूरी डिटेल। जो नौसेना में जाने की इच्छुक युवाओं के लिए गुड न्यूज है। भारतीय नौसेना में अग्निवीरों के चौदह सौ पद भरे जाने हैं। यह पद सीनियर सेकेंडरी रिक्रूटमेंट के माध्यम से भरे जाएंगे। इन पदों के लिए 8 दिसंबर से ऑनलाइन आवेदन शुरू होंगी। आवेदन करने की अंतिम तारीख 17 दिसंबर रखी गई है। वहीं इच्छुक अभ्यर्थी नौसेना की website join Indian navy dot G O V dot in पर आवेदन कर सकते हैं। वहीं आपको बता दें कि इन पदों पर आवेदन करने के लिए इच्छुक अभ्यर्थी का किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से मैथ्स और फिजिक्स विषयों के साथ बारहवीं पास होना जरूरी है। आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों का जन्म 1 मई 2002 से 31 अक्टूबर 2005 के बीच हुआ होना चाहिए। इन पदों के लिए सिर्फ अविवाहित महिला और पुरुष उम्मीदवार ही अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन के लिए अभ्यर्थियों को पाँच सौ पचास रुपये शुल्क देना होगा। हिमाचल के सीएचसी में बीमारियों के हिसाब से तैनाती होंगे विशेषज्ञ चिकित्सक। जो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में अब बीमारियों के हिसाब से ही डॉक्टरों की तैनाती होगी। क्षेत्रों में जिस बीमारी के ज़्यादा रोगी होंगे वहां के नज़दीकी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में उनकी बीमारियों के विशेषज्ञ चिकित्सकों की तैनाती की जाएगी। ड्रोन से सेब और मटर की ढुलाई करने वाला पहला जिला बनेगा किन्नौर। 20 किलो की पेटी 6 मिनट में पहुंचेगी।
जे किन्नौर का मटर और सेब जल्द ही ड्रोन की मदद से मुख्य सड़क तक पहुंचेगा। सेब की 20 किलो की पेटी को ड्रोन के ज़रिए 6 मिनट में 12 किलोमीटर दूर पहुँचाने के सफल ट्रायल के बाद अब किन्नौर जिला प्रशासन ने ड्रोन कंपनी के साथ ढुलाई की लागत का आकलन शुरू कर दिया है। ढुलाई की दर तय होने के बाद किन्नौर हिमाचल का पहला जिला बन जाएगा। आपको बता दें कि जहाँ ड्रोन से फ़सलों की ढुलाई होगी, प्रयास किया जा रहा है कि ड्रोन की मदद से एक बार में 200 किलो तक वज़न की ट्रांसपोर्टेशन की ताकि लागत कम की जा सके। प्रदेश में गहराया खाद का संकट से बागवान परेशान, बगीचों में खाद डालना ज़रूरी। जी हिमाचल प्रदेश में एक बार फिर खाद का संकट गहरा गया है। इससे सेब बागवान परेशान हो रहे हैं। बर्फबारी से पहले सेब बगीचों में खाद डालना ज़रूरी है। खाद न मिलने से बगीचों का प्रबंधन रुक गया है। किसानों और बागवानों को ज़रूरत के अनुसार खाद उपलब्ध कराने का जिम्मा राज्य सरकार की एजेंसी हिमपेट के पास है। हिमपेट के बिक्री केंद्रों में बागवान खाद लेने पहुँच रहे हैं, लेकिन उन्हें खाली हाथ लौटना पड़ रहा है। हिमाचल में इस दिन से सक्रिय होगा पश्चिमी विक्षोभ, बारिश और बर्फबारी के आसार। जी हिमाचल प्रदेश के सभी क्षेत्रों में दो दिसंबर तक मौसम साफ़ रहने का पूर्वानुमान है। सोमवार को भी राजधानी शिमला सहित प्रदेश के अधिकांश क्षेत्रों में धूप खिली रही। वहीं आपको बता दें कि मौसम विज्ञान केंद्र शिमला ने तीन दिसंबर से प्रदेश में पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने के आसार जताए हैं। तीन और चार दिसंबर को प्रदेश के ऊंचाई वाले क्षेत्र में बर्फबारी और अन्य क्षेत्र में बारिश होने की संभावना है। शोषित लोगों के हितों को आवाज़ बुलंद, अनुसूचित जाति, जनजाति, अल्पसंख्यक मोर्चा ने तय की नीति। जे प्रदेश में वंचित शोषित लोगों से किसी प्रकार का अन्याय न हो तथा मूलभूत सुविधाएँ उन्हें मिली, इसके लिए मोर्चा समूचे प्रदेश में एक व्यापक आंदोलन छेड़ेगा। इसी आशय को लेकर विभिन्न समितियों का गठन किया गया तथा उन्हें जिम्मेदारियाँ भी सौंपी गई है। यह बात हिमाचल प्रदेश अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग व अल्पसंख्यक संघर्ष मोर्चा की घुमारवीं में आयोजित प्रदेश स्तरीय बैठक को संबोधित करते हुए प्रदेशाध्यक्ष हीरामणि भारद्वाज ने कही। उन्होंने कहा कि मोर्चा का मुख्य उद्देश्य देश की एकता, अखंडता और भाईचारे को बनाए रखना है। हरियाणा सीमा से सटे बहराल बैरियर पर पकड़ी तीस लाख की नकदी। जे हिमाचल हरियाणा राज्य के बहराल सीमा बैरियर पर वाहनों की चेकिंग के दौरान पुलिस ने सोमवार को एक वाहन से साढ़े तीस लाख नकदी बरामद की है। नकदी के बारे में कोई दस्तावेज़ प्रस्तुत नहीं करने पर इसे कब्जे में ले लिया गया है। मामले की आगामी कार्रवाई अब आयकर विभाग की टीम करेगी। जयराम के मंत्रियों की चिंता, हर चुनाव में हारते हैं सत्तर फ़ीसदी मंत्री। जय हिमाचल प्रदेश में विधानसभा के नतीजे घोषित होने में अब दस दिन का वक्त बचा है। ऐसे में अब सियासी दलों के नेताओं की धुकधुकी बढ़ने लगी है। भाजपा जहाँ रिवाज बदलने का दावा कर रही है, वहीं कांग्रेस का कहना है कि रिवाज नहीं, राज बदलेगा। खैर, ये तो आठ दिसंबर को तय होगा कि हिमाचल में सियासी ऊँट किस करवट बैठेगा। लेकिन जयराम सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे नेताओं के लिए चिंतित होने की वाली खबर है।
पीडब्ल्यूडी विभाग की गजब दलील, सोलंग पुल गिरा नहीं गिराया गया। जे हिमाचल प्रदेश के मनाली में सोलंग गांव में रविवार को एक निर्माणाधीन पुल गिर गया। पुल का निर्माण बीते साल से चल रहा था। पुल निर्माण की गुणवत्ता को लेकर अब सवाल उठ रहे हैं। साथ ही पीडब्ल्यूडी की कार्यप्रणाली कटघरे में है, क्योंकि सात साल से पुल क्यों नहीं बन पाया और साथ ही घटिया निर्माण सामग्री के चलते ही पुल गिरा है। हालांकि अब पीडब्ल्यूडी ने किरकिरी के बाद पुल गिरने को लेकर अजीब दलील दी है। विभाग का कहना है कि पुल गिरा नहीं, उसे गिराया गया है और विभाग ने पुल को गिराया है। कुसुमपट्टी से भारद्वाज के चुनाव लड़ने से मुकाबला रोचक, अनिरुद्ध की नजर हैट्रिक पर। जय हिमाचल प्रदेश राजधानी शिमला की कुसुमपट्टी विधानसभा सीट पर इस बार रोचक मुकाबला है। इस सीट से कांग्रेस के विधायक अनिरुद्ध सिंह लगातार दो चुनाव जीत चुके हैं। दोनों चुनाव में उन्होंने आसान जीत हासिल की है। इस बार वह जीत की हैट्रिक लगाने का दावा कर रहे हैं। हालांकि भाजपा ने भी शहरी विकास मंत्री एवं शिमला शहर से जीत की हैट्रिक लगा चुके सुरेश भारद्वाज को उनके खिलाफ मैदान में उतारकर मुकाबला रोचक कर दिया है। खाई में गिरते ही कार में लगी आग, सैनिक ने कूदकर बचाई जान। जे उपमंडल जोगिंदर नगर के लड़भड़ोल क्षेत्र के लकेहड़ में एक कार अनियंत्रित होकर खाई में गिर गई और गिरते ही उसमें आग लग गई। इस दौरान कार सवार ने कूदकर अपनी जान बचाई। कार सवार भारतीय सैनिक बताया जा रहा है, वह अवकाश पर घर आया है। वहीं आपको बता दें कि अजहू बसाही सड़क पर सोमवार सुबह करीब साढ़े दस बजे हुए हादसे में क्षेत्र में अफरा तफरी फैल गई। राष्ट्रीय हैंडबॉल प्रतियोगिता की प्री क्वार्टर में हिमाचल की बेटियां। जी आंध्र प्रदेश के नांदियाल में चल रही इक्यानवीं राष्ट्रीय वरिष्ठ महिला हैंडबॉल प्रतियोगिता में हिमाचल प्रदेश की टीम ने प्री क्वार्टर फाइनल में प्रवेश कर लिया है। वहीं आपको बता दें कि हिमाचल की टीम ने पूल एफ में तीन मैच जीतकर टॉप किया। पूल के अंतिम मैच में अवंतिका के चार, दिव्या के तीन, मनीषा और मोनिका के दो दो और वंदना, शिवानी और आंचल के एक एक गोल की बदौलत प्रदेश की टीम ने झारखंड को सोलह पाँच से पराजित कर प्री क्वार्टर फाइनल में अपनी जगह बना ली है। तीनों मैचों में प्रदेश की गोलकीपर मानसी और काजल ने बेहतरीन प्रदर्शन किया। चलिए मैं चलते हैं आज की आखिरी खबर। बंजार में तार स्पेन में काम कर रहे तीन मजदूर खाई में गिरे, दो की मौत, एक गंभीर घायल। जे कुल्लू के उपमंडल बंजार में तार स्पेन में काम कर रहे तीन मजदूर खाई में गिर गए। खाई में गिरने से दो की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि एक गंभीर रूप से घायल हुआ है। घायल मजदूर का बंजार अस्पताल में इलाज किया जा रहा है। तो वहीं मामले की सूचना मिलते ही पुलिस की टीम मौके पर पहुंची और दुर्घटना के कारणों की जांच की जा रही है। दोस्तों आज की शानदार खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप न्यूज़ को किस जिले और पंचायत से देख रहे हैं। Thank you, all the best.